हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? तो आज हम बनाने जा रहे हैं lobia ki sabji. ये lobia ki sabji बहुत ही Healthy होती है और ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है। तो ये मैंने एक कटोरी lobia लिया है और साथ ही अब हम थोड़ा सा lobia और लेंगे। ये देखिए थोड़ा सा है। और अब हम इस lobia को क्या करेंगे, अच्छे से इसे हमें धो लेना है। जब तक धोना है, जब तक जिसपे पाउडर सा या कुछ वाइट वाइट सा निकलता है तब तक इसको साफ करना है, जब तक ये अच्छे से साफ ना हो जाए। तो इसे हम धो लेते हैं। और उससे पहले प्लीज़ अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को भी ऑन करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो ये देखिए जो lobia है मैंने इसको अच्छे से धो लिया है और अब मैं इस पर पानी डालकर इसको मैं भिगो भिगोने के लिए पूरी रात के लिए रख दूंगी। आप चाहें तो पाँच छः घंटे भी रख सकते हैं। तो मैं इसे ढक कर रख देती हूँ ओवरनाइट, सुबह देखते हैं। तो चलिए मैं इसे चेक कर लेती हूँ। और इसे मैंने पूरी रात भिगो कर रख दिया था और ये देखिए जो हमारा ये जो lobia है एकदम बढ़िया से फूल कर तैयार हो गया है। इसको बिल्कुल उसी तरह से करना पड़ता है जैसे हम राजमा छोले बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से हमें इसको भिगोना होता है। तो मैंने इसका जो पानी है वो निकाल दिया है और अब हम क्या करेंगे, इस कुकर के अंदर इस lobia को हम डाल देते हैं। गर्मियों का टाइम है तो जो आपने रात में भिगोए होते हैं ना lobia, वो पानी जरूर फेंक दें। तो इसको बराबर कर दिया। उसके बाद इसमें ऐड कर रहे हैं आधा चम्मच हल्दी पाउडर और साथ ही ऐड कर रहे हैं एक चम्मच नमक। और अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। पानी हमें इसमें इतना ऐड करना है कि जो हमारा ये lobia है वो डूब जाए, उससे हल्का सा ऊपर रखना है। तो बस अब हम इसे ढक देते हैं और ढक्कन लगाने के बाद इसमें कम से कम पाँच से छः सीटी मारनी है अच्छे से, ताकि lobia पक जाए और उसके बाद इसका अपने आप सीटी निकल जाए। उसके बाद इसका कुकर का ढक्कन खोलेंगे। तो ये देखिए इसकी सीटी अपने आप निकल गई है और कुकर का ढक्कन खोल कर देख लेते हैं। तो ये देखिए हमारा जो lobia है एकदम बढ़िया से उबल कर तैयार हो गया है। देखिए कितना फूल गया है और मैं इसका एक दाना फोड़ कर दिखाती हूँ। ये देखिए बिल्कुल इजी तरीके से आराम से मैश हो रहा है। तो इसका मतलब lobia हमारा अच्छे से उबल चुका है। तो चलिए अब इसको आगे का प्रोसेस शुरू करते हैं। इसको साइड कर देते हैं। अब हम क्या करेंगे, ये हमने एक प्याज ली है बड़े साइज की जिसको मैंने रफली काटा है, दो टमाटर लिए हैं, इनको भी अब हमें रफली काट लेना है, और एक इंच अदरक का टुकड़ा और पाँच छः लहसुन। इनको हमें एक जार में डालकर बिल्कुल पतला फाइन पेस्ट बनाकर, पतला नहीं मैं फाइन पेस्ट बनाकर तैयार करना है। तो इसी तरह से चलिए हम इसका पेस्ट बना लेते हैं। तो ये देखिए मैंने एकदम बढ़िया से फाइन पेस्ट बनाकर तैयार किया है। अब चलते हैं गैस की तरफ। तो मैंने सरसों का तेल लिया है, इसमें हम डाल रहे हैं एक दालचीनी का टुकड़ा, एक तेज पत्ता, पाँच छः काली मिर्च के दाने, आधा चम्मच जीरा और दो तीन लौंग के दाने। इनमें से अगर आपके पास कोई खड़े मसाले नहीं है उसे स्किप भी कर सकते हैं, बस जीरा ज़रूर ऐड करें। तो जब हमारे मसाले अच्छे से भुन गए तो अब हमने जो मसाला पीस के रखा था ना, अदरक लहसुन प्याज टमाटर का, वो हम इसमें ऐड कर देते हैं और गैस की फ्लेम को हम बिल्कुल लो कर देंगे।
और अब हम मसाले को चला देते हैं थोड़ा सा। मसाले को थोड़ा सा चला दिया तो अब इसमें ऐड कर रहे हैं एक चम्मच हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर दो चम्मच और ये एक चम्मच धनिया पाउडर और ये नमक स्वाद के अनुसार। नमक डालते वक्त याद रखें कि आपने उबालते वक्त भी लोबिया को नमक डाला है। तो अब हम इस मसाले को अच्छे से मिक्स कर देते हैं और गैस की फ्लेम को लो ही रखें, ये चीज़ ज़रूर याद रखें। और प्लीज़ आप वीडियो को पूरा देखें, स्किप करके ना देखें। तो ये देखिए हमने मसाले को अच्छे से चला दिया। अब हम इसे ढक देते हैं, जब तक मसाला तेल ना छोड़ दे तब तक हमें इसे पकाना है। तो आइए चेक करते हैं मसाले को पकते हुए कम से कम आठ से दस मिनट हो गए हैं और बीच बीच में मसाले को मैंने चलाया भी है। और ये देखिए हमारा जो मसाला है वो कितना बढ़िया से भुनकर तैयार हो गया है। ये देखिए एकदम बढ़िया मसाला हमारा बुना है। तो अब हम इसमें ऐड कर देते हैं जो हमने लोबिया उबाल के रखे थे वो। लोबिया डालने के बाद हम उसको अच्छे से मसाले के साथ एक बार लोबिया को मिक्स कर देते हैं। और जो लोबिया हमने उबाला था ना उसका पानी भी हमने नहीं फेंका है, तो वो भी हमने इसी के साथ इसमें ऐड कर दिया है लोबिया वाला ही पानी। तो इसको हमने कर लिया है एकदम बढ़िया से मिक्स। और अब हम इसे ढक देंगे और ढक कर 10 से 15 मिनट के लिए पकाएँगे ताकि जो हमारे मसालों का फ्लेवर है वो लोबिया में अच्छे से चला जाए। तो ये देखिए इसको पकते हुए कम से कम 10 से 15 मिनट ही हुए हैं और ये देखिए जो हमारा लोबिया है वो एकदम बढ़िया तरीके से बनकर तैयार हो गया है। ये देखिए, तो अब हम इसमें कुछ एक आधी चीज़ें और ऐड कर लेते हैं। तो आप चाहें तो अगर इस स्टेज पर गरम मसाला डालना चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं। हमने खड़े मसाले डाले हैं तो उसका ही फ्लेवर काफ़ी अच्छा हो गया है, तो इसलिए मैं इसमें गरम मसाला नहीं डालूँगी। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं धनिया की कुछ पत्तियाँ। मेरे पे थोड़ा सा ही धनिया था, इसमें थोड़ा सा डाला है, आप चाहे तो और भी डाल सकते हैं। और हमारी ये बढ़िया सी टेस्टी सी सब्जी बनकर तैयार हो गई है। अगर ये आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। और अब आप इसे एंजॉय कर सकते हैं चावल, रोटी, पराठा किसी के साथ भी, जिसके साथ आपका मन हो। और ये थोड़ा गाढ़ा गाढ़ा ही अच्छा लगता है खाने में, तो इसको ज़्यादा पतला भी ना बनाएं। तो ये एकदम टेस्टी सा और हेल्दी सा हमारा लोबिया बनकर तैयार हो गया है। और मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you for watching.